Hello friends, आज हम बनाएंगे इस तरह की cap. तो ये मैंने डबल कपड़ा ले लिया है जिसकी लंबाई है ग्यारह इंच। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हो। और इसकी चौड़ाई है दस इंच। तो हम इसकी साइड में जो ये खुली साइड है इस साइड सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगा लगाने से पहले हम इस पे निशान लगाएंगे। ये ऊपर की साइड हमें मतलब जैसे प्लेट डालते हैं उस तरह से थोड़ा डालना पड़ेगा। ऊपर से हमने चौड़ी नहीं करनी है ये। तो इस प्रकार से प्लेट सी डाल लेंगे हम। दो हिस्सों में तो इसकी सिलाई लगेगी और दो एक हिस्से में जो सिलाई लगेगी इसमें भी इस तरह से थोड़ी तिरछा करके हम सिलाई लगा देंगे। और दो हिस्सों में फिर हम जब गोलाई करेंगे इसकी तो वे प्लेट डलने की जैसा ही हो जाएगी, हम गोलाई में सिलाई कर देंगे। तो ये जो एक बंद साइड में एक प्लेट है ये हमें ज़रूरी डालनी है और सिलाई की साइड हमारी हो ही जाएगी। ये जहाँ निशान लगा रखा है तिरछा, इधर से सिलाई स्टार्ट करेंगे हम और आगे ले जाते नॉर्मल एक पैर की सिलाई लगा लेंगे, मतलब आधा आधा इंच छोड़ के लगा लेंगे। तो ये सिलाई लग गई है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे नीचे से, तो आप डेढ़ या दो इंच फोल्ड कर सकते हो। तो इस प्रकार से मैं इसको सीधा फोल्ड करूँगी इस तरह से। इस प्रकार से फोल्ड करके इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। ये देखो लगभग डेढ़ इंच है। तो इसको मैं फोल्ड करके अब सिलाई लगा लूँगी। ये सिलाई लग गई है हमारी। अब हमें इधर फ्लावर लगाना है। ये आप पहले लगा सकते हो, तो ये मैंने पहले नहीं लगाया, मैं अब लगाऊंगी, मतलब कपड़े से ही बनाऊंगी। तो इस प्रकार से मैंने कपड़े कट कर रखे हैं। ये तीन तीन लगभग तीन तीन इंच आप ले सकते हो, थोड़ा बहुत कम भी ले सकते हो। तो ये मैंने तीन इंच के चौड़े और तीन इंच के लंबे बराबर कट करके और गोलाई कर ली है इनकी। और इस प्रकार से डबल करके इस प्रकार से रख लेंगे और इधर सिलाई लगा सिलाई लगा लेंगे।
अब ये दूसरा पीस भी रखेंगे और इस पर सीधी सिलाई लगा लेंगे। फिर इसको वापस ले आएंगे। अभी बीच में लेके आनी है मशीन की सुई और अब इनको पलट देंगे साइड में से और इधर एक पीस और रखेंगे हम इस पे और सेंटर में सिलाई लगाएंगे। फिर वापस से उल्टी लेके जाएंगे मशीन को इधर से, फिर सेंटर में रख के फिर दूसरी साइड से फिर इनको उस साइड पलट लेंगे। फिर एक पीस इधर रखेंगे। ये हमने फोर पीस कट करने हैं, तो इधर रख के इस पर सिलाई लगा लेंगे। इसको पक्का करने के लिए इसको भी वापस लेके जाएंगे बीच में और फिर बीच में इनके ऊपर गोल सिलाई भी लगानी है हमने। तो अब इसको जो ये पत्ती सी बनी है इनको सेट करेंगे इस प्रकार से। आपके पास अगर ऑल पिन है तो ऑल पिन लगा सकते हो। ऑल पिन लगा के फिर बीच में इस प्रकार से मशीन से गोल सिलाई लगा लेंगे दो। सिलाई लगाने के बाद ये पत्ती ज़्यादा उखड़ी उखड़ी नहीं रहती। इनके बीच में आप बटन वगैरह जो भी आप लगा सकते हो। ये सिलाई लग गई है बीच की। अब इस पे आप जो मर्जी फ्लावर या कोई बटन लगा सकते हो। तो अब इसको उल्टा करके जहां हमने प्लेट का निशान लगाया था, या तो आप पहले इस प्रकार से जहां निशान लगाया था उधर प्लेट डाल लो, गोलाई बाद में करना। आप चाहो तो साथ में कट करके गोलाई कर सकते हो। ये भी होगी। अब हमें इसका, अगर आपको इसमें धागा डाल के ऊपर कुछ लगाना है तो वैसे भी कर सकते हो या फिर इसकी गोलाई कर सकते हो।
जैसे रेडीमेड में आता है, ऊपर धागा डला आता है और कुछ फ्लावर वगैरह लगा आता है, तो उस तरह से भी लगा सकते हो या फिर इस प्रकार से लगा सकते हो। लगा के अब हम गोलाई करेंगे, इसकी गोलाई में कट करेंगे इसको। तो इस प्रकार से निशान लगा लोगे। निशान लगाने के बाद एक साइड से मैंने कट कर लिया है, फोल्ड करके दूसरी साइड से और कट कर लेंगे। तो ये गोलाई में कट हो गया है। अब इस पे हम सिलाई लगाएंगे। ये इस प्रकार से गोलाई में धीरे धीरे करके सिलाई लगा लेनी है। ये हमारी cap रेडी हो गई है। तो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you.